हेलो दोस्तों वेलिगम बैक टू माई चैनल और मैं हूं सुजाता तो दोस्तों आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी ट्रिक शेयर करने जारी हूँ जो आपके कीचन को गंदा होने से बचाएगी कुछ ऐसी क्लीनिंग की ट्रिक्स है या आपके कीचन को किस तरीके से ऐसे व्यवस काई वीडियो सित तो काई ऐसे खीचन के से जारी कि खोया घंविडियरी ट्रिक्रेच कोंबिन जाता है तो पानी लिकश करनी लग जाती है जो भी कुछ आमने त्रफियर कूकर में रखा रहता है और जो आपके रहता है। उपल भी इसकी बहूं जातीजividad dal प्राय पुर ép電 और अगर चाहल में आगर गड़ागाते रुष Påadu, एक। जो कि यह आपके साइज WRत तो इस त। प्लेट केmos पानी गड़ा में, वाद पुरूल ल कणित दोस्त कपड़े ज़ो के एक अपकर गिरागा तो मेरी नेक्स्तित्प यह दोस्तों की हम मार्किट से बहुत ज्यादा तो एक सिम्पल सी ट्रिख मैं आपके साथ कर आहाँ यहां पर ले लिजी आपके पुराना कपड़े का टुकड़ा हो बड़ा पीस में चोटा पैसों तो नि अपनी पुरानी बैंगल ले ले लिजी तो इस तरीके से इसे टम कीजिए और यहां पेश कोई भी सेवटी पिल आप आपने बातरूम के लिए बना सकते हैं तो यह बहुत ही अछह दिखने में भी बिलकुल नहीं लगता कि आपने से एक बैंगल से बनाया है या घर में बनाया है तो इस तरीके से आप kitchen टावल बना सकते है तो मेरे हमारे फ्राब्लम यह होते हैं जो पॉलिथीन होती है उसको और्गनाइज करने के लिए कुछ मैं बताईए या वो ऐसे जगह हमने रखे रहती है कि वो पूरा एक गुछा सा बन जाता है तो उसके लिए और्गनाइज करने के लिए मैंने फुद अपनी किचन में यह चीज लगा रही है यह है सिंपल जो मा यह सारी इसमा उसमर और्गनाइज करके रखती हूँ तो जितनी भी पूलिथीन है यह सारी इसमें ऑर्गनाइze करके आँ हम में रखेंगे यसमaining धर दर्वाजे की पीछे कहीं भी है है और यह भ़त अच्छा ऑर यह आगकर बे hetern ला लGeर तो मैंने इस तरीके से 1 में थाहने से, तपमारा भी हए भाटघी क्लिन घ्ली चाले के तफ दोग हो जाता चुम है तो इसके लिए मैंने सिंपल सा एक ब्रॉश लिए एपटर को मैं भाट में मैकले के सब्सक्राइब मैं आप मुंम्मत्य के help से इसको हलका सा इस तरीके से melt करूँगी इसके joints पे जो आगे से brush के joint पे और इसको melt करने के बाद आपको हलका सा इस तरीके से turn कर लेना है turn करने से क्या हो जागा है यहां से यह मोड जाएगा और यह बहुत अच्छा brush एक आपका cleaning brush बनके बिल्कुल ready हो जाएगा इस तरीके से turn करने के बाद थोड़ी दिर उससे सुखा ले तो यह एकदम से tight हो जाएगा तो थोड़ा सा वहां पे dish gel डालिए अपने mixi jar के वहां पे इस तरीके से और यह brush के help से मैं इसे clean करके आपको बताओं यह इससे बिल्कुल आसानी से clean हो जाएगा कुछ बूंदे आप यहां पर पानी की डाल सकते हैं पानी से भी आसानी से साफ हो जाएगा तो इस तरीके से आप अपने mixi jar को clean कर सकती हैं जो ऐसी जगाएं होती है कि जिसे clean करने में problem होती है जहां पर राउंड राउंड यह इस तरह की चोटी-चोटी होल्स होते हैं तो आप इस तरीके से brush को melt करके भी इससे clean कर सकती है थोड़ा से यह पेपर लगा के clean कर रही हूं कि जित्ती भी गंदगी है सारी इस कागच में आ जाए तो इस तरीके से अपने mixy jar उसके button को clean कर सकती है और side में इसको उल्टा करके में जो corner वाला area होता है उससे clean कर रही हो तो मेरी आपर next tip है दोस्तों कि यह जो water bottles होती है हमारे पास बहुत ज़्यादा पढ़ी होती है तो इसका मैं एक use करना आपको बतारी हूं कि जो बहुत ज़्यादा कामान के लिए बट वो मुझसे है काम नहीं करा तो मैं इसको छोड़ दिया वर जो उपर वाला है उसको मैं कट कर लूंगी यह बहुत काम का है मालो आपके पास बहुत ऐसे चोटे चोटे बाटल सो होती है जिसमें आपको इन चीचों को डालना होता है मालो जीरा है तो इस तरीक लाग छोटे से उसके आपको क्या पाना है यह दुझने के वह जात तरीके से आपको सिंपल इस तरीके से डाला है तो यह गंडेकर बहुत काम आता है अज की आपको डिश्या के लिए यह अव्श्या के लागा था रिख काम आपको मेरी सबसे जादा पसंद आई तो प्लीज ये भी कमेंट कीजिए आपके पास भी कुछ इस तरीकी की ट्रिक्स है मेरे साथ जरू शेर कीजिए तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स वीडियो में तब तक ले बाई तेक्या